प्रिय मित्रों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Study with Pradeep पे। प्यारे मित्रों, आपको बता दें कि सुपर टीईटी एग्जाम बहुत जल्दी ही हो सकता है। लगातार प्रारंभिक शिक्षक भर्ती की मांग तेज होती चली जा रही है। पूरे प्रदेश में युवा जितने हैं यूपी टेट के रिजल्ट आने के बाद सभी लोग संगठित होते जा रहे हैं और बहुत जल्द ही ट्विटर कैंपेन भी होने वाला है। मैंने आज सुबह के वीडियो में आपसे ये बात बताई थी। जैसे ये सारी चीज़ें होंगी, आपसे निमंत्रण है कि आप उसमें जुड़ करके कैंपेन को सक्सेसफुल जरूर करिएगा। बात कर रहे हैं इसी कड़ी में हम लोग अपनी तैयारी को स्टार्ट करते हैं और इसके पहले कुछ वीडियोज हम लोगों ने किए थे विज्ञान के, उसी कड़ी में आज हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं पर्यावरण और सामाजिक अध्ययन की क्लास को। हालांकि वह विज्ञान की क्लास हम लोग व्हाइट बोर्ड पे किए थे तो उसका नोट्स आपको नहीं मिला था, लेकिन इसका नोट्स आपको सेंड कर दिया जाएगा। नोट्स प्राप्त करने के लिए आप नीचे दिए गए नंबर 8004109989 पे आप whatsapp करेंगे और whatsapp करने के साथ आप सुपर टेट जरूर लिख दीजिएगा। आपको चूंकि एलटी की क्लास चलती है और टीजीटी की चलती है तो वहाँ पे आपकी प्रॉब्लम आएगी, तो सुपर टेट आप लिख देंगे तो आपके सुपर टेट में आपका नोट्स सभी चैप्टर का भेज दिया जाएगा। पहले आप चैनल को subscribe कर लीजिए अगर आप चैनल पर नए हैं तो, अगर पहले से आप subscribe किए हैं तो चैनल को लाइक जरूर कर दिया करिए। आज हम लोग एक पहली टॉपिक जो दी गई है, जो हमारे पर्यावरण और सामाजिक अध्ययन की पहली टॉपिक है पृथ्वी की संरचना। वहाँ पर दिया गया पृथ्वी की संरचना, लेकिन हमने उसमें से पृथ्वी की आंतरिक संरचना आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। पृथ्वी की बाह्य संरचना में अगर चले जाएं तो इसको चार अलग-अलग भागों में बांटा गया है, स्थल मंडल, जल मंडल और उसी को अगर हम कहें तो वायुमंडल, और फोर्थ नंबर पे जो आपका है वह है जलमंडल। यानी चार अलग सेक्टर में बांट दिया गया। तो आज हम लोग आंतरिक संरचना के बारे में अध्ययन करने वाले हैं। नोट्स को एक, एक बार हम आपको दिखा दें किस प्रकार से है। यहाँ आप देखिए इसके बारे में सब लिखा गया, जहाँ पे आपको यहाँ पे डायग्राम है, थ्री डी डायग्राम आपको लगा करके दिखाया गया। जहाँ जहाँ पे आपकी मेन पॉइंट है वहाँ पे इसको हाईलाइट कर दिया गया है। यहाँ पे आपको इस मॉडल को दिखाया गया है। इस मॉडल में आप आंतरिक संरचना को अच्छी तरह समझ सकते हैं। और उसी प्रकार से यहाँ पे हाईलाइट कर दिया गया जो है, और लास्ट में आपके क्वेश्चन के सेशन है, यानी इस वीडियो से आपने क्या सीखा उससे पांच महत्वपूर्ण प्रश्न रखे गए हैं, जिसमें से आपके आए हुए सभी प्रश्न हैं जो अभी टेट, सुपर टेट या सी टेट के एग्जाम में या किसी प्रदेश के दूसरे प्रदेश के एग्जाम में पूछे गए थे। मुझे उम्मीद है कि आप सब लोग इस बात से अवगत होंगे कि हमें अपनी तैयारी को आरंभ कर देना चाहिए। जितना भी लेट अब हम करेंगे उतना हमारे लिए समस्या खड़ी होती चली जाएगी। तो इसी कड़ी में स्टार्ट किया जाए। अब आपसे एक ही रिक्वेस्ट है, जल्दी से लाइक कर दीजिए, अपने मित्रों को शेयर कर दीजिए और चलिए शुरू किया जाता है आज की वीडियो को। ठीक, पहला वीडियो है और आप सबके प्यार अवश्य मिलने चाहिए, ये हम उम्मीद करेंगे आपसे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं यहाँ से पृथ्वी की आंतरिक संरचना। देखिए पृथ्वी की बाह्य संरचना में मैंने आपको बताया कि स्थल मंडल से बहुत सारे प्रश्न आपके पूछे जाते हैं। पर्वत पूछा जाता है, वहां से ज्वालामुखी पूछे जाते हैं, भूकंप पूछा जाता है, ठीक है। लेकिन जो प्रश्न पूछे जाते हैं ना, एकदम बेसिक लेवल के पूछे जाते हैं। अगर प्रारंभिक शिक्षक भर्ती की बात करें तो ज्वालामुखी आपके जो है चार के सिलेबस में है, भूकंप आपके पाँच के सामाजिक विज्ञान के सिलेबस में, यानी जो पाँच तक के चैप्टर हैं किताबों में उन्हीं चैप्टर से ज़्यादा पूछा जाता है, तो वह हम लोग बाद में करेंगे। जैसे अगला वीडियो आपका स्थल मंडल से आ जाएगा, फिर जल मंडल। स्थल मंडल में ही महाद्वीप रखे गए हैं और महाद्वीप जो है वह महाद्वीप आपके सिलेबस में दूसरी टॉपिक है। अगर आपके पास सिलेबस नहीं है तो आप हमें व्हाट्सएप करिए, हम आपका सिलेबस का, आपको सिलेबस का पीडीएफ भेज देंगे। तो उसी टॉपिक में आपको महाद्वीप भी पढ़ना है स्थल मंडल वाले में, तो स्थल मंडल के दो पार्ट हो जाएंगे। उसी तरह से जल मंडल में आपको महासागर, महासागरी धाराओं को पढ़ना है, वह भी दो भाग में हो जाएगा। जल मंडल में ही हम लोग नदियां पढ़ेंगे, विश्व की नदियां और भारत की नदियां भी पढ़ेंगे, तो वह भी आपके अलग अलग पीडीएफ के रूप में ऐसे मिलता जाएगा। और पूरा सिलेबस सामाजिक अध्ययन का जब कंप्लीट हो जाएगा तो विज्ञान का, और इसी कड़ी में हम लोग लगातार सबको समाप्त करते चले जाएंगे। स्टार्ट करते हैं चैप्टर को। यहाँ देखिए बहुत आसान भाषा में लिखा गया, बहुत सरल लैंग्वेज में लिखने के हमने प्रयास किया है, तो ये आप समझ पाएंगे, कोई दिक्कत नहीं होगी। पृथ्वी की आंतरिक संरचना के संबंध में वैज्ञानिकों में मतभेद है, ठीक है। अब वैज्ञानिकों में मतभेद इस बात का है कि अलग-अलग वैज्ञानिक अलग-अलग चीज़ों को मानते हैं। जो आपका पीसीएस स्तर का पेपर होता है या लोअर पीसीएस स्तर का या यूपी ट्रिपल एससी में जो ग्रेजुएशन लेवल के पेपर होते हैं, उन पेपर में मत उससे पूछा जाता है कि यह मत किसका है, वह मत किसका है, लेकिन आपके पेपर में यह मत आपसे कभी नहीं पूछा जाएगा। और यह जब आपसे मत नहीं पूछा जाएगा तो आप बस इतना जानिए कि मतभेद है, उनमें आपस में कोई बात को लेकर के बैठ नहीं रही बात, कुछ लोग कुछ मान रहे हैं, कुछ लोग कुछ मान रहे हैं, उससे हमसे बहुत ज़्यादा तात्पर्य भी नहीं है। भूगर्भ की में पाई जाने वाली परतों की मोटाई, घनत्व, तापमान, भार, वहां पाए जाने वाले पदार्थों की पूर्ण सहमति नहीं बन पाई है। सहमति इसलिए नहीं बन पा रही है कि कुछ लोगों का मानना कुछ और है, कुछ का मानना कुछ और है, ठीक है। तो किसके किसके परतों की मोटाई पे, घनत्व पे, ठीक है, तापमान पे, भार पे और वहां पाए जाने, लेकिन इन्हीं के स्रोतों के आधार पे कुछ थ्योरियां दी गई हैं जिसके आधार पे हम लोग इसको पढ़ते हैं। जैसे यहाँ देखिए स्पष्ट रूप से बता दिया, तापमान, दबाव, घनत्व, उल्का पिंडों तथा भूकंपी तरंगों को आधार मान करके इन्हीं के प्रमाणों के द्वारा आंतरिक संरचना के संबंध में कुछ जानकारी प्राप्त होती है, जिसे हम लोग प्राप्त करने का प्रयास कर रहे हैं और पढ़ने और समझने का प्रयास कर रहे हैं। प्रश्न में यही पूछा जाता है, जहां से वह मैं आपको एक एक करके बता रहा हूं, वो चीज़ें आपको कनेक्ट करने के लिए हैं। यहाँ से आज पृथ्वी के अंदर के जो हिस्से हैं उसे तीन भागों में बांट दिया गया। पहले भाग को हम लोग कहते हैं भूपर्पटी, दूसरा है आवरण और तीसरे भाग को हम लोग क्या कहते हैं, केंद्रीय भाग कहते हैं, ठीक है। इंग्लिश में से क्रस्ट, मेंटल और कोर कहा जाता है। हिंदी में भी आपको यही क्रस्ट लिख करके और मेंटल लिख करके और कोर लिख करके आपके प्रश्न में पूछ दिया जाता है। तो इंग्लिश हिंदी दोनों आपको याद रखना चाहिए। अब यहाँ पे इसका संरचना को देख लेते हैं। मान लेते हैं कोई पृथ्वी है, यानी ये पूरा ग्लोब है और इस पृथ्वी को हमने काटा है, तो इसकी आंतरिक संरचना कुछ इस प्रकार से हमको थ्री डी के माध्यम से आपको देखने को मिल रही होगी। जब यहाँ पर आ जाता है, सबसे इनर में कौन है, इनर कोर है, यानी जिसे आप लोग अभी क्या कह रहे थे, केंद्रीय कोर है। उसके बाद आउटर कोर है, केंद्रीय कोर और आउटर कोर तथा मेंटल, ये तीन हो गए। यानी पहली जो हमारी लाइन है क्रस्ट है, ये पहला हो गया।
दूसरे पे मेंटल है, और जो कोर है यानी केंद्रीय कोर उसे दो भागों में बांट दिया गया, आउटर कोर और इनर कोर में। ठीक है, अब यहाँ देख लेते हैं, इसके इस तरफ आते हैं तो कह रहा है जो अंदर का हिस्सा है यानी इनर कोर है कैसा होता है, सॉलिड स्टेट में पाया जाता है यानी कठोर होता है। जो आउटर कोर है वह लिक्विड स्टेट में पाया जाता है और यह स्थिति यहाँ से यहाँ तक बनी रहती है। पृथ्वी जो मिट्टी होती है, ऊपर की सतह होती है, उसे लिथोस्फीयर कहा जाता है। क्या कहते हैं? लिथोस्फीयर कहते हैं। Crust of the upper mantle, ठीक है, मेंटल के ऊपर की जो क्रस्ट है, मिट्टी है यानी भूपर्पटी है, उसी को लिथोस्फीयर के अंतर्गत स्टडी किया जाता है। ठीक है, अब यहाँ तक चलें, अब कोई दिक्कत नहीं होगी, बाकी हमसे किलोमीटर वगैरह नहीं पूछा जाता। अब आ जाते हैं, पहले एक एक करके एक एक को समझने का प्रयास करेंगे। सबसे पहले हम लोग अगर अध्ययन करें तो किसको अध्ययन करेंगे? भूपर्पटी को। भूपर्पटी पा जाएंगे तो भूपर्पटी को क्या कहते हैं? क्रस्ट कहा जाता है। पृथ्वी की सबसे ऊपरी, देखिए यहाँ पे ऊपरी जो होगा वो कैपिटल लेटर से लिखा जाता है, ठीक है, ऊपरी ऐसे लिखा जाता है, बड़े ऊ से लिखा जाएगा, लेकिन यहाँ पे टाइपिंग में थोड़ी मिस्टेक के कारण ये ऊपरी हो गया, ठीक है, तो ऊपरी का ऊपरी हो गया, ये गलत लिखा गया, ऊपरी बड़े ऊ से लिखा जाता है। इस बात को आप जानते होंगे, ध्यान दीजिएगा, ये एक मिस्टेक हो गया और जहाँ जहाँ ऊपरी लिखा गया है वहाँ वहाँ मिस्टेक हो गया, क्योंकि आप जानते हैं टाइपिंग में जो होता है ना वो कोड से लिखा जाता बड़ा ऊ। अगर कोड से आप नहीं लिखे हैं, सिर्फ बनाए हैं, तो जब उसे पीडीएफ में कन्वर्ट करते हैं तो वो इस तरह से गड़बड़ हो जाता है। अगर आप टाइपिंग थोड़ा बहुत जानते होंगे तो इस चीज़ को आप समझ पाएंगे। तो ये थोड़ा सा मिस्टेक हो गया, इसको आप समझिएगा, सब जगह पे मिस्टेक हमने बाद में पढ़ा तो फिर संशोधन भी नहीं हुआ, वैसे आ गया। ठीक, कह रहा पृथ्वी की जो ऊपरी भाग होता है भूपर्पटी कहलाता, जो ऊपर वाला हिस्सा अभी मैंने आपको डायग्राम में दिखाया। यह अंदर की तरफ चौंतीस किलोमीटर का क्षेत्र होता, कितना होता? चौंतीस किलोमीटर के क्षेत्र तक ये फैला होता। कितना? चौंतीस किलोमीटर के क्षेत्र तक ये फैला होता है। भूपर्पटी की बात कर रही। यहाँ पे बेसाल्ट चट्टानें पाई जाती हैं। कौन सी चट्टानें पाई जाती हैं आपसे पूछा जाएगा तो आप कहेंगे यहाँ पे बेसाल्ट चट्टानें पाई जाती हैं। कौन सी चट्टानें पाई जाती हैं? बेसाल्ट चट्टानें पाई जाती हैं। प्रश्न पूछा जाता है तो याद रखिएगा भूपर्पटी में बेसाल्ट चट्टानें पाई जाती हैं। भूपर्पटी की अगर बात करें तो इसके दो भाग हो जाते हैं। पहले इसके दो भाग हो जाते हैं। पहले भाग को हम लोग क्या कहते हैं? सियाल कहते हैं, जो कि यहाँ पे है, और दूसरे भाग को सीमा कहा जाता है। क्या कहते हैं? सीमा कहा जाता है। पहले भाग को सियाल और दूसरे भाग को सीमा नाम से जाना जाता है। सियाल को अगर आप ध्यान से देखेंगे तो यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे सियाल में कि यहाँ पर हमने लिखा है एस आई ए एल, यानी यहाँ पर लिखने के तरीका भी आपका बदल गया है। सी आई में ए एल है और S I, S I symbol है सिलिकॉन का। किसका सिंबल है? सिलिकॉन का या सिलिकॉन का सिंबल है। कौन है? एस आई ए सिंबल है किसका? ए एलिमेंट है, एक तत्व है, तो ये सिलिकॉन का सिंबल है और एल्युमिनियम का सिंबल होता है ए एल। तो आप इस प्रकार से इसको समझ जाएंगे, इसीलिए इसका नाम क्या रखा गया? सियाल रखा गया। आप समझ गए होंगे इसका।
सीमा आते हैं। सीमा क्या होता है? सीमा उस क्षेत्र को कहते हैं जिसमें सिलिकॉन और मैग्नीशियम पाए जाते हैं। अब सीमा में देखिए यहाँ पे सीमा लिखा गया है, मैग्नीशियम का होता है, ठीक है, मैग्नीशियम आयन को कहते हैं एम जी कहते हैं, लेकिन यहाँ पे एम ए से समझने का प्रयास करिए, मैग्नीशियम होता है, ठीक है। तो यहाँ पे सीमा क्या हो जाता है, एस आई से सिलिकॉन हो गया और एम ए से क्या हो गया, सीमा हो गया, यानी मैग्नीशियम हो गया। तो टोटल मिला दें तो सीमा हो गया, यानी दो अलग अलग प्रकार के तत्व पाए जाते हैं, सिलिकॉन और मैग्नीशियम पाए जाते हैं। अगर ऊपर देखें तो ऊपर भी सिलिकॉन था, यहाँ पे भी सिलिकॉन था, एल्युमिनियम और मैग्नीशियम पाए जाते हैं। आपको एक बात यहाँ पे बता दें कि आपके बायोलॉजी भी है, तो बायोलॉजी में आप जानते हैं कि जब आप फोटोसिंथेसिस होता है तो वहाँ पे मैग्नीशियम आयन की आवश्यकता पड़ती है प्रकाश संश्लेषण के लिए। भूपर्पटी भाग का अधिकतम घनत्व, भूपर्पटी भाग का अधिकतम घनत्व दो दशमलव सात ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब है। कितना है? दो दशमलव सात। भूपर्पटी का घनत्व पूछा जाता है एग्जाम में, तो आप बताएंगे भूपर्पटी का जो घनत्व है वो दो दशमलव सात ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब है। कितना है? दो दशमलव सात ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब है। या पृथ्वी के कुल आयतन का जीरो दशमलव पाँच भाग घेरे हुए, कितना? जीरो दशमलव पाँच यानी आधा भाग को घेरे हुए है। कौन? भूपर्पटी। भूपर्पटी कुल पृथ्वी के आयतन का आधे हिस्से को घेरे हुए है, यानी जीरो दशमलव पाँच भाग में पाया जाता है। ठीक, उसके बाद आ जाते हैं नंबर दो पे। दूसरे नंबर पर आता है हमारा मेंटल। दूसरे नंबर पर कौन आ जाता है? मेंटल आ जाता है। तो मेंटल की हम लोग बात करते हैं, मेंटल क्या होता है। ठीक, तो मेंटल पे अगर आ जाएंगे तो या मेंटल ही कहा जाता है इसे। तो यह भी मुख्यतः बेसाल्ट पत्थरों से बना हुआ क्या है? बेसाल्ट पत्थरों तथा समूहों की चट्टानों से बना होता है। इसकी मोटाई लगभग कितना है? तीन किलोमीटर, तीन हजार किलोमीटर। कितना है? तीन हजार किलोमीटर। मोटा मोटी अगर हम बोलें तो तीन हजार किलोमीटर, अगर इसको मेन डाटा मान लें तो दो हजार नौ सौ किलोमीटर होता है। ठीक है, अगर दो हजार नौ सौ किलोमीटर कह सकते हैं। इस हिस्से में मैग्मा चैम्बर पाए जाते हैं। याद रखिएगा कि आपसे पूछा जाए मैग्मा चैम्बर कहाँ पाए जाते हैं, तो मैग्मा चैम्बर जो होते हैं वो कहाँ पाए जाते हैं? वो मेंटल में पाए जाते हैं। मैग्मा चैम्बर आपका इंपॉर्टेंट है यहाँ पे, अगर इसको फोकस करेंगे तो मैग्मा चैम्बर आपका पाया जाता है। तो मैग्मा चैम्बर को आप फोकस करिए ताकि आप इस चीज़ को अच्छी तरह से समझ पाएँ। मैग्मा चैम्बर को आप क्या करिए, फोकस कर लीजिए। क्लियर हो गया? चलिए अब इसके बाद आ जाते हैं। कह रहा है कि यहाँ इसका घनत्व जो है, या जो है क्या नाम है, मेंटल, मेंटल का जो घनत्व होता है वो कितना होता है? तीन दशमलव पाँच ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब है। ऊपर कितना था? दो दशमलव सात ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब था। इसका कितना? तीन दशमलव पाँच ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब से लेकर के पाँच दशमलव पाँच ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब के बीच में पाया जाता है। कितने बीच में पाए जाते हैं? तीन दशमलव पाँच से लेकर के कहाँ तक? पाँच दशमलव पाँच ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब के क्षेत्र में यह पाया जाता है। यह पृथ्वी के कुल आयतन का तिरासी प्रतिशत भाग घेरे हुए। कितना घेरे हुए? तिरासी प्रतिशत भाग को घेरा हुआ। कितना घेरा हुआ? तिरासी प्रतिशत भाग को घेरा हुआ है। कौन? मेंटल जो है कितने प्रतिशत भाग को घेरा हुआ है? तिरासी प्रतिशत भाग को घेरा हुआ है। आप इस बात को अच्छी तरह से समझ पाएंगे। ठीक है, अब आगे बढ़ जाते हैं।
अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को subscribe कर लीजिए और अपने मित्रों को भी शेयर कर दिया करिए, तो अब आप इस चीज़ को अच्छी तरह से समझ सकते हैं। अब यहाँ पे आ जाते हैं और लाइक करते रहिए, वीडियो को शेयर करते रहिए, subscribe नहीं किया हो तो subscribe जरूर कर लीजिए। चलिए अब आगे आ जाते हैं। यहाँ पे एक यहाँ पे स्ट्रक्चर आपको दिखाई पड़ रहा है, इस स्ट्रक्चर में सेक्टर बटे हुए हैं। पहले तो आपने ये बांट लिया कि कौन है, ये देखिए इनर कोर है, इसे हम लोग क्या कहते हैं, आईसी लिख देते हैं इनर कोर। ये आउटर कोर हो गया, ओसी लिख देते हैं। इसको हम क्या कहते हैं, मेंटल कहते हैं इसको, ए इनर मेंटल है और ए हो गया अपर मेंटल, ठीक है, अपर मेंटल हो गया, और ऊपर वाला हिस्सा क्या हो गया, क्रस्ट हो गया। होता क्या है कि इनके बीच में एक एक ज्वाइंट पाए जाते हैं, बीचों बीच जुड़े होते हैं जहां से, उसी को अलग अलग नाम से जाना जाता है। प्रश्न में कई बार पूछ लेता है कोरोनाड असंबद्धता किससे संबंधित है, तो या महो मोहोबिस असंबद्धता किससे संबंधित है, रेपटी किससे संबंधित है। तो ये अगर आप मन से एक बार पढ़ लेंगे और इस डायग्राम को अपने दिमाग में बैठा लेंगे तो फिर आपका कभी गलत नहीं होगा। आपको डायग्राम कैसे बनाना, देखिए दिमाग से लगाइए कि एकदम ऊपर से हम खींचते चले आए और उसके बाद हमने एक कॉलम, दो कॉलम, तीन कॉलम, चार कॉलम, पांच कॉलम में हमने उसे डिवाइड कर दिया। टोटल कॉलम कितनी संख्या हो गई, एक हो गई, दो हो गई, तीन हो गई, चार हो गई, पाँच हो गई। नीचे से हम नाम लिखना शुरू करेंगे, नीचे वाले को इनर कोर लिखेंगे, फिर आउटर कोर लिखेंगे, फिर इनर मेंटल लिखेंगे, आउटर मेंटल लिखेंगे और ऊपर वाले को एक नाम लिख देंगे, क्रस्ट लिख देंगे, ठीक हो जाएगा। अब इसके बाद हम इस पे आ जाएंगे तो अब इसके डिस्टिंक्शन को देख लेते हैं कि यानी कौन कौन से डिसकंटिन्यूटी पाई जाती है, असंबद्धता पाई जाती है। तो यहाँ पे देखिए, अगर आपसे कोरोनॉइड को पूछ रहा है, कौन सा कोरोनो कोनोरॉड पूछ रहा है, कोनोरॉइड जो है या कोनोरॉइड डिस्टिंक्शन डिसकंटिन्यूटी, तो यह between upper mantle and upper crust किस पे पाया जाता है, अपर एंड लोअर क्रस्ट किसके बीच में, एक मिनट, अपर और लोअर क्रस्ट के बीच में। तो अपर क्रस्ट यहाँ मान लेते हैं ये अपर क्रस्ट का हिस्सा है, ठीक है, ये अपर क्रस्ट ऊपर की भूपरपट्टी है और ये अंदर की अंदर की भूपरपट्टी। तो इन दोनों भूपरपट्टी को जोड़ने वाली जो ये लेयर जा रही है यहाँ पे, दोनों भूपरपट्टी को जोड़ने वाली जो ये लेयर चल रही है यहाँ पे, ये लेयर दिखाई पड़ रही है आपको, ये जो लेयर जा रही है इसी लेयर को हम लोग नाम देते हैं कोनोरॉइड या कोनोरॉइड जो है, कोनोरॉइड या कोनोरॉइड जो भी आप पढ़िए इसे, कोनोरॉइड जो है असंबद्धता कहा जाता है। हिंदी में कुछ और लिखा जाता है, इंग्लिश में कुछ और लिखा जाता है, ठीक है। अपर और इनर दोनों क्रस्ट लेयर को जोड़ने वाले को कोनोरॉइड कहते हैं। अब नंबर दो पे आ जाते हैं, दूसरे पे आ जाता है महोबिक, ठीक है, महोबिक या महोरोबिक, ठीक है, हिंदी में महोबिक लिखते हैं, इंग्लिश में महोरोबिक लिखते हैं। इस कंटिन्यूटी में आ जाते हैं। देखिए इनर वाली लेयर है क्रस्ट की इनर लेयर और मेंटल की अपर लेयर, ये दोनों जब जुड़ गए तो किसका निर्माण हो गया, इन दोनों के बीच में जो पाया जा रहा है एक क्रस्ट है अपर, ये इनर क्रस्ट है, कौन है, इनर क्रस्ट है, और ये कौन हो गया, अपर मेंटल है, अपर मेंटल है। इन दोनों को जोड़ने वाली ये जो लाइन दिख रही है आपको सेंटर में, ये लाइन जो दिख रही है, ये लाइन को ही क्या कहा जाता है, मोहरोबिक डिस डिसकंटिन्यूटी कहा जाता है, ठीक है, between lower crust and upper mantle.
आगे बढ़ जाते हैं। उसके बाद है रिपटी। रिपटी किससे संबंधित है? अपर मेंटल से और किससे? इनर मेंटल से। यानी अपर मेंटल और इनर मेंटल या लोअर मेंटल दोनों को जोड़ने वाला अपर मेंटल और लोअर मेंटल। ये अपर मेंटल है, अपर मेंटल है और ये लोअर मेंटल है। जब इनको जोड़ने की बात करेंगे, अपर मेंटल और लोअर मेंटल को जब जोड़ने की बात करेंगे तो यहाँ पे सेंटर में एक लाइन आ जाएगी, सेंटर में बीचों बीच, उसे क्या कहते हैं? रिपिटी कहा जाता है, रिपिटी कहा जाता है, ठीक है। चलिए अब आगे आ जाते हैं नंबर तीन पे, मेंटल हो गया, आप समझ गए इसको। उसके बाद गुटेनबर्ग है। गुटेनबर्ग किससे किससे रिलेटेड है? गुटेनबर्ग रिलेटेड है आपकी किससे? देखिए यहाँ पे गुटेनबर्ग किससे रिलेटेड है, इस लाइन की बात हो रही तो गुटेनबर्ग में चले जाएंगे तो लोअर मेंटल हो जाएगा, ये लोअर मेंटल का हिस्सा है और ये अपर कोर का हिस्सा, इन दोनों के बीच में एक सेंट्रल लाइन पाई जाती है जिस लाइन को गुटेनबर्ग लाइन से इंडिकेट किया जाता है। और सबसे लास्ट में कौन है तो आप कहेंगे लेहमान है। कौन है? लेहमान है। कौन है? लेहमान है। तो लेहमान किस में होता है? इनर में और आउटर, अपने ही आउटर क्रस्ट और इनर, आउटर कोर और इनर कोर के बीच में पाया जाता है, उसे क्या कहते हैं? लेहमान कहते हैं। इनर कोर और आउटर कोर के बीच में पाया जाता लेहमान कहलाता है। आउटर कोर और इनर मेंटल के बीच में पाया जाता गुटेनबर्ग कहलाता है। अगर अपर मेंटल और लोअर मेंटल के बीच में पाया जाए तो उसे रिपटी कहते हैं। अगर अपर मेंटल और अपर इनर क्रस्ट के बीच में पाया जाए तो मोहरोबिस कहते हैं। और अगर अपर क्रस्ट और लोअर क्रस्ट के बीच में पाया जाए तो उसे हम लोग क्या नाम देते हैं? कोनराड नाम दिया जाता है। यहाँ आप देख लीजिए, कोनराड असंबद्धता ऊपरी भूपर्पटी तथा निचली भूपर्पटी के बीच की सीमा को कहते हैं। कहाँ जो बीच की सीमा होती है उसी को कहा जाता है। देखिए यहाँ पे कोनराड असंबद्धता किसको जोड़ता है, एक सेकेंड इसको नीचे लाते हैं। हाँ, कोनराड असंबद्धता किसको? ऊपरी भूपर्पटी और निचली भूपर्पटी के बीच की सीमा को कोनराड असंबद्धता कहते हैं, ठीक है, या इसी को कोनराड डिसकंटिन्यूटी कहा जाता है। Between the upper crust and lower crust, किसके बीच में? अपर क्रस्ट और लोअर क्रस्ट के बीच का जो हिस्सा होता है उसी को कोनराड असंबद्धता कहा जाता है। मोहविसिक डिसकंटिन्यूटी का मतलब होता है निचली भूपर्पटी और ऊपरी मेंटल, ऊपरी मेंटल और निचली भूपर्पटी। इसको आप ऐसे याद रखिए, अगर इसको याद रखना हो तो सी एम, ठीक है, R G, C M R G L, C M R G L और उसके बाद क्या हो जाएगा C M R G L, इतने हैं C M R G L. आप ऐसे याद रखेंगे, इसका हो जाएगा C M R G L, C M R G L. अगर इसको याद रख लें तो सी कोरोनाड को दर्शाएगा, एम किसको, मोहोरोबिस को, ठीक है, या मोहोबिसिक को, आर किसको, रेपिटी को, और जी किसको, आपको गुटनबर्ग को, और एल किसको, लेहमान को। अगर आपका क्रम याद रहेगा तो आप उसे बांट लेंगे। सी किसके बीच में, दोनों क्रस्ट के बीच में, ठीक, मो, जो मोहोबिसिक है वो किसमें, इनर क्रस्ट और अपर मेंटल, ठीक, देखिए इनर क्रस्ट और अपर मेंटल के बीच में। इसको आप सिर्फ कनेक्ट करने का प्रयास करिए, दो एक बार अपने दिमाग में डायग्राम को सेट करिए, सेट कर ले जाएंगे।
उसके बाद क्या कहते हैं, रेप्टी की बात करेंगे तो क्या हो जाएगा, इनर रेप्टी क्रम से है सब। रेप्टी में क्या होगा, ऊपर मेंटल होगा और नीचे क्या होगा, नीचे मेंटल होगा, यानी दोनों मेंटल के बीच में रेप्टी हो जाएगा। गुटेनबर्ग क्या होगा, निचला मेंटल होगा, ऊपरी कोर होगा। और लेहमैन कौन हो जाएंगे, दोनों कोर का हिस्सा होगा, ऊपर और नीचे, नीचे केंद्रीय भाग का हिस्सा जो होगा उसे लेहमैन असंबद्धता के नाम से जाना जाता है। केंद्रीय भाग में आ जाते हैं। अब नंबर तीन की बात करेंगे और तीसरे नंबर पे हमारा आ जाता है केंद्रीय भाग। केंद्रीय भाग की बात करें तो पृथ्वी का केंद्रीय भाग निकिल और फेरस से बना हुआ है। ये देखिए अंडरलाइन नहीं हुआ है, किससे बना हुआ है, निकिल और फेरस से बना हुआ है। किससे, निकिल और फेरस से, इसीलिए इसको अलग नाम से जानते हैं, निफे कहा जाता है। क्या कहते हैं, निफे। एन आई निकिल का सिंबल है और एफ ई फेरस यानी आयरन का सिंबल है, निकिल और फेरस से। अब निकिल और फेरस को ही दूसरी भाषा में क्या कहते हैं, निकिल और लोहा कहा जाता है। फेरस मतलब क्या होता है, लोहा होता है। तो कहीं कहीं पे आपको निकिल और लोहा लिखा हुआ मिलेगा। जैसे नीचे एक प्रश्न दिया गया है, यूपीटीईटी में ही पूछा गया था, तो उस प्रश्न में दिखा गया है कि जो है केंद्रीय भाग जो है वो किससे, कौन कौन से तत्व पाए जाते हैं, तो आप कहेंगे निकिल और क्या पाया जाता है, निकिल और उसके जगह पे लोहा, निकिल और लोहा पाया जाता है। ठीक है, इसका औसत घनत्व जो है वो कितना है, तेरह ग्राम प्रति सेंटीमीटर है। कितना है, तेरह ग्राम प्रति सेंटीमीटर क्यूब है। किसका, केंद्रीय भाग का जो औसत घनत्व है तेरह ग्राम प्रति सेंटीमीटर क्यूब है। केंद्र पृथ्वी का केंद्रीय भाग संभवतः द्रव और प्लास्टिक अवस्था में, किसमें है, द्रव अवस्था में पाया जाता है संभवतः, लेकिन एक कंफर्म नहीं है। देखिए कह रहा है संभवतः, एक कंफर्म इसलिए नहीं कि इसमें अपवाद है, तो कैसे पाए जाते हैं, शायद द्रव अवस्था में, लेकिन अगर आपसे पूछा जाएगा तो आप द्रव अवस्था को अंडरलाइन कर सकते हैं, आंसर बता सकते हैं, आपका सही माना जाएगा। यह पृथ्वी का कुल आयतन का सोलह प्रतिशत भाग घेरे हुए है। कितना, सोलह प्रतिशत भाग यह घेरा हुआ है, सोलह प्रतिशत भाग को यह घेरा हुआ है, तिरासी प्रतिशत भाग को मेंटल घेरा हुआ है और दशमलव पाँच प्रतिशत भाग को कौन घेरा हुआ है, आप कह देंगे क्रस्ट घेरा हुआ। आप जोड़ दीजिए तो कितना हो जाएगा आपका, दशमलव पाँच भाग क्रस्ट है और तेरह प्रतिशत भाग ए है और जो है तिरासी प्रतिशत भाग आपका मेंटल है। ठीक, पृथ्वी का पृथ्वी का औसत घनत्व, पृथ्वी का जो औसत घनत्व है पाँच दशमलव पाँच ग्राम प्रति सेंटीमीटर क्यूब है। ठीक है, ये तीन नहीं है, प्रति सेंटीमीटर क्यूब है, इसको यहाँ कर लीजिए, प्रति सेंटीमीटर क्यूब है। अब आपसे पूछेगा, एक एक का भी पूछ सकता है, पृथ्वी का पूछ सकता है। पृथ्वी वाला आप याद रखिए कितना होता है, पाँच दशमलव पाँच ग्राम प्रति सेंटीमीटर क्यूब। और औसत त्रिज्या अगर पूछ ले तो छः हज़ार तीन सौ सत्तर किलोमीटर होती है। पृथ्वी के नीचे जाने पर प्रति बत्तीस किलो बत्तीस मीटर पर अगर हम पृथ्वी के नीचे जा रहे हैं तो बत्तीस मीटर पे जब हम जाएंगे तो बत्तीस मीटर की गहराई पे तापमान एक डिग्री सेंटीग्रेड बढ़ जाता है, यानी बत्तीस मीटर पे एक डिग्री सेंटीग्रेड तापमान में वृद्धि पाई जाती है।
पृथ्वी के स्थलीय क्षेत्र पर सबसे नीचा क्षेत्र जॉर्डन में मृत सागर के आसपास का क्षेत्र है। कह रहा पृथ्वी पे अगर स्थलीय क्षेत्र में बात करें सबसे नीचा क्षेत्र कौन है, तो जॉर्डन के पास में मृत सागर के पास में कुछ क्षेत्र हैं जो होते हैं जो समुद्र तल से चार हजार चार सौ मीटर नीचे हैं, ठीक है। सबसे पहले पाइथागोरस ने बताया कि पृथ्वी गोल है। यह प्रश्न आपका पूछा जा चुका है, किसने बताया था पृथ्वी गोल है, तो आप कहेंगे पाइथागोरस ने बताया कि पृथ्वी गोल है और यह आकाश में स्वतंत्र रूप से लटकी हुई है। क्या है? आकाश में स्वतंत्र रूप से लटकी हुई है। सर आइजैक न्यूटन ने साबित किया कि पृथ्वी नारंगी के समान है। अगर आइजैक न्यूटन की बात करें तो इन्होंने साबित कर दिया कि पृथ्वी कैसी है, नारंगी के समान है। और तीसरे नंबर पे आ जाते हैं जेम्स जीन ने इसे नारंगी के बजाय नाशपाती के समान बताया। जेम्स जीन ने इसे नारंगी के समान क्या बताया, नाशपाती के समान बताया हुआ है। अब भूपर्पटी की रचना सामग्री से संबंधित कुछ प्रश्न हैं, यहाँ से प्रश्न पूछा जाता है। जैसे आपसे पूछ ले कि भूपर्पटी में वजन के अनुसार सबसे अधिक कौन सी गैस पाई जाती है, वह हो जाएगी आपकी ऑक्सीजन। और यह गैस कितनी होती है, 46.6%, यानी आप 46 भी याद रखेंगे तो आप अपना आंसर सही कर सकते हैं। दूसरे स्थान पे सिलिकॉन पाया जाता है जो होता है कितना, 27.7% तक। और तीसरे स्थान पे आपका पाया जाता है एल्यूमिनियम जो होता है 8%। और चौथे स्थान पे आपका पाया जाता है जो है लोहा, वो कितना होता है 5%। और पांचवें स्थान पे पाया जाता है आपका कौन सा, कैल्शियम जो होता है 3.6% पाया जाता है। पृथ्वी की बाह्य सतह की अगर हम बात करें, पृथ्वी की बाह्य सतह पे अगर हम आ जाते हैं तो पृथ्वी की जो बाह्य सतह उसे मुख्यतः चार भागों में बांटा गया। हमने स्टार्टिंग में बताया था स्थलमंडल, जलमंडल, वायुमंडल और जैवमंडल। जैवमंडल भी आपके पर्यावरण के टॉपिक में है और विज्ञान के टॉपिक में है, ठीक है। वायुमंडल आपके पर्यावरण की टॉपिक में है, यहाँ से कई बार पूछा जाता है गर्म जल, सॉरी वायुमंडल भी आपकी टॉपिक में है और जलमंडल तो आपकी टॉपिक में है ही है, महासागर है सभी, और उसके बाद धाराएं हैं, ठीक है, उसके बाद नहर है, नदी है, सब पढ़ना है। और उसके बाद स्थल मंडल में आपके पर्वत, पठार और महाद्वीप पढ़ने हैं, तो यह भी आपके इसमें ज्वालामुखी और भूकंप पढ़ने हैं, तो यह भी इस टॉपिक का हिस्सा है। लेकिन आज के टॉपिक में बस इतना ही मैटर था। मुझे उम्मीद है कि आप सभी लोगों को वीडियो बहुत अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा तो चैनल को subscribe जरूर करें, अपने मित्रों को शेयर करें, whatsapp से जुड़ जाइए पीडीएफ प्राप्त करने के लिए। आपको सभी पीडीएफ फ्री में दिए जाते हैं। आपने क्या सीखा, क्या पढ़ा, इसके बारे में आप लाइक करके कमेंट करके जरूर बताइएगा। अब नीचे आ जाते हैं, लेकिन अपने उत्तर को सहमति दीजिए कि आपको ये उत्तर कितने ज़्यादा समझ में आ रहे हैं और आप इसको कर पा रहे हैं कि नहीं कर पा रहे हैं। हमने पूछा कि पृथ्वी की आंतरिक संरचना में क्रोड का निर्माण निम्न में से किन तत्वों द्वारा होता है। जो क्रोड होता है उसके निर्माण में कौन-कौन से तत्व पाए जाते हैं, उन तत्वों को बताना है। तो आपका तुरंत बताना है। अगर हम सिलिका और एल्युमिनियम कह दें तो इसका सिलिका का सिंबल हो जाता है और ए हो जाता है ए एल। इसे सियाल कहा जाता है। कहाँ पाया जाता है? क्रस्ट के हिस्से में पाया जाता है। सियाल कहाँ पाया जाता है? क्रस्ट के हिस्से में पाया जाता है।
इसे सीमा कहते हैं, एस I am ए, ठीक है। इसका हो जाता है सिल, सिलिकॉन और मैग्नीशियम, तो किसमें पाया जाता है, या सिलिका को सिल, सिलिकॉन को सिलिका भी कहते हैं, सिलिका और मैग्नीशियम किसमें पाया जाता है, यह भी आपके सीमा क्षेत्र में पाया जाता है, भूपर्पटी का। लेकिन हमसे पूछ रहा है क्रोड क्षेत्र में, यानी केंद्रीय कोर में क्या पाया जाता है, तो केंद्रीय कोर में पाया जाता है लोहा। अभी आपने पढ़ा निफे कहते हैं, निफे इसलिए कहते हैं कि निकिल और आयरन, और आयरन को हम लोहा लिख सकते हैं, निकिल और आयरन के कारण हो सकता है। मृदा के कौन, मृदा के कौन से गुण का निर्धारण जनक चट्टानें करती हैं? कह रहा कौन सा ऐसा गुण है जिसका निर्धारण वहाँ की चट्टानों से किया जाता है, तो वो होता है उसके रासायनिक गुण, पारगम्यता और संरचना। यह आपके टेट के एग्जाम में पूछा जा चुका है प्रश्न है, आप जा करके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर देखेंगे तो वहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। पृथ्वी की आयु की बात पूछी जाती है और यह आपके टेट में पूछा जा चुका, सी टेट में पूछा गया प्रश्न है। और पृथ्वी की आयु क्या होती है, चार दशमलव छह अरब वर्ष मानी जाती है। निम्नलिखित में से किसका उपयोग पृथ्वी की आयु के परिकलन में नहीं किया जाता? कह रहा कौन ऐसा है जिसका पृथ्वी के आयु के परिकलन में नहीं किया जाता है? यहाँ पे नहीं लिखा गया है तो ठीक है, नहीं को अगर ध्यान देंगे तो नहीं के अलावा बताना है। चंद्रमा का ज्वारीय बल जरूर होता है, महासागरीय की लवणता निर्भर करती है, अवसादन की दर निर्भर करती है, लेकिन पृथ्वी का आकर्षण बल निर्भर नहीं करता है, तो ये आपको बताना होगा। पृथ्वी की भूपर्पटी में क्या नहीं पाया जाता? कह रहा कौन सा ऐसा है जो भूपर्पटी में नहीं पाया जाता? फिर देखिए वही प्रश्न है, सिलिका और सिलिकॉन और मैग्नीशियम किसमें पाए जाते हैं? सीमा क्षेत्र में। सिलिका और मैग्नीशियम सीमा क्षेत्र में पाया जाता है, और यह किसका हिस्सा होता है? सीमा क्षेत्र किसका हिस्सा होता है? भूपर्पटी का। सिलिका और एल्युमिनियम एस I A L किसका हिस्सा होता है? तो आप कहेंगे यह हिस्सा होता किसका? सियाल का। और सियाल किसमें पाया जाता है? भूपर्पटी में। निकिल और आयरन, निकिल और आयरन जो है ये किसमें पाया जाता है? केंद्रीय कोर में पाया जाता है। किसमें पाया जाता है? केंद्रीय कोर में पाया जाता है, और इसी को हम लोग निफे कहते हैं। क्या कहते हैं? निफे कहते हैं। तो हमसे पूछ रहा है कौन नहीं पाया जाता, ठीक है। लास्ट ऑप्शन देख लेते हैं, एल्युमिनियम और मैग्नीशियम, ये तो दोनों पाए ही जाते हैं, तो यहाँ पाए जाते हैं। कह रहा क्या नहीं पाया जाता, किसमें? भूपर्पटी में नहीं पाया जाता। तो निकिल और आयरन भूपर्पटी में नहीं पाया जाता, बल्कि कहाँ पाया जाता? केंद्रीय कोर में पाया जाता है। और रेपटी का संबंध किससे है? मैंने अब फिर से आपको बता दूं कैसे आप इसको बना लेंगे, और जब इसको आप ऐसे बनाएंगे, एक ऐसे बना लीजिए, त्रिभुज की तरह बन गया। अब इसके बाद आप खुद से बांट दीजिए, एक लाइन बांट दीजिए, दो लाइन बांट दीजिए, तीन लाइन बांट दीजिए, चार लाइन बांट दीजिए, ऐसे लाइन बांट दीजिए, ठीक। अब यहाँ आप लिख दीजिए C M R, C M R, और उसके बाद क्या हो जाएगा, एक कोरोनाड हो गया, मेहरोबिस हो गई, रेपटी हो गई, उसके बाद आपका गुटेनबर्ग हो जाएगा, और गुटेनबर्ग के बाद लेहमान यल हो जाएगा, ठीक।
ये जो ये होता है कहाँ पे, जो कोनराड होता है किसके बीच में पाया जाता है? अपर क्रस्ट और इनर क्रस्ट के बीच में, अपर और इनर क्रस्ट के बीच में। तो ये तो आपका चला गया। फिर पूछ रहा है महरोबीस किसमें? इनर क्रस्ट और प्रथम यानी फर्स्ट मेंटल में, अपर मेंटल में और इनर क्रस्ट में पाया जाता है। रेपटी किसमें पाया जाएगा? तो रेपटी पाया जाता है किसमें? अपने मेंटल के, अपर मेंटल में और लोअर मेंटल के बीच में पाया जाएगा। कौन? रेपटी। तो अपर और इनर मेंटल में पाए जाते हैं और ऊपरी और निचले मेंटल में पाए जाते हैं। तो आपका आंसर सी सही हो जाता है। उसके बाद अगर रेपटी के बाद आ जाता है ये कौन है? गुटेनबर्ग। गुटेनबर्ग कहाँ पाए जाएंगे? अप जो है इनर, इनर मेंटल में, अपर किसमें? अपर कोर में। और लास्ट में अगर चले जाएंगे तो लास्ट में कौन मिल जाएगा? जो है आपका लेहमान, तो अपर इनर कोर में पाए जाते हैं। ठीक है, क्लियर हो गया। तो वीडियो कैसा लगा आपको, पढ़ के मज़ा आया कि नहीं आया, आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, अपने मित्रों को शेयर करिएगा। फिर हम लोग मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। जय हिंद।
जय हिंद।